Hello friends, good morning, welcome back to our channel. आज मैं फिर से वापस आ गई हूँ आपके साथ एक नई रेसिपी के साथ। तो आज मैं जो रेसिपी लेके आई हूँ वो है Kabuli Chana ki Recipe। Kabuli Chana की जो सब्जी बनती है उसकी मैं रेसिपी आप लोगों के साथ शेयर करूँगी। तो ये मैंने Kabuli Chana लिया है, इसको मैंने पानी में छः से आठ घंटे के लिए भिगो दिया है। भिगोने के बाद मैंने पानी से छान के अलग कर लिया है। और ये मैंने दो से तीन टमाटर लिए हैं और ये प्याज मैंने छील करके रखा हुआ है। और ये लहसुन लहसुन और हरी मिर्च रखी हुई है, ये भी मैंने छील के रखा हुआ है। इसके अलावा मैंने जो लिया है वो ये नारियल है, नारियल को मैं कट करके पीसूंगी। तो चलिए सबसे पहले इसमें मैं टमाटर, प्याज और लहसुन मिर्च और नारियल को ग्राइंड करूंगी मिक्सर ग्राइंडर में। तो और चलते हैं, तो सबसे पहले चलते हैं Kabuli Chana को बॉईल कर लेते हैं। चलिए शुरू करते हैं बॉईल करना। ये मैंने एक कुकर लिया हुआ है, कुकर में Kabuli Chana को डाल देते हैं। इसमें मैं पानी डालूंगी और नमक डालूंगी। पानी नमक डाल के मैं इसे बॉयल होने के लिए रख दूंगी। तो ये मैंने कुकर में डाल दिया इसे। अब मैं इसमें नमक डाल देती हूँ। नमक मैंने वन से टू स्पून लिया है, आप अपने स्वाद के अनुसार नमक डाल सकते हैं। ये मैंने पानी डाल दिया इसमें। पानी इतना डालना है कि ये बराबर हो जाए कुकर में। तो अब मैं इसमें नमक डाल देती हूँ। ये मैंने नमक लिया है वन स्पून एंड वन स्पून, तो टू स्पून मैंने इसमें नमक डाल दिया है। नमक डालकर मैं इसे बॉयल करने के लिए रख देती हूँ। कुकर में नमक और पानी डालने के बाद मैं इसका ढक्कन लगा देती हूँ, इसको बंद कर देती हूँ। बंद करने के बाद मैं इसे गैस पे रख देती हूँ होने के लिए। तो ये मैंने गैस जलाया है और इस पे मैंने कुकर रख दिया है। अब ये बॉयल होगा। जब तक चने बॉयल होंगे तब तक मैं सारी चीज़ों को मिक्सर ग्राइंडर में ग्राइंड कर लेती हूँ। सबसे पहले ये मैंने ये नारियल लिया है, नारियल को कट कर लेती हूँ छोटे-छोटे पीसेस में। उसके बाद इसको ग्राइंड करूँगी। ये नारियल को मैंने इस तरह से कट कर लिया। अब जार में मैं इसे डाल देती हूँ क्योंकि मुझे इसे ग्राइंड करना है, पीसना है। तो मैं अब इसे, इसे सूखा ही पीसना है, पानी इसमें बाद में मैं ऐड करूँगी। तो ये मैंने मिक्सर लिया है, मिक्सर में ग्राइंड कर लेती हूँ। इस तरह से इसे करना है, ग्राइंड कर लिया मैंने। तो इस तरह से मैंने इसे सूखा ही पीस लिया। अब इसमें मैं थोड़ा सा पानी ऐड करूँगी। तो चलिए थोड़ा सा पानी इसमें ऐड कर लेते हैं। ये थोड़ा सा मैंने पानी ऐड कर लिया। पानी ऐड करने के बाद इसको मैं फिर से एक बार ग्राइंड करूँगी। तो मैं ढक्कन लगाकर फिर से ग्राइंड कर लेती हूँ।
तो ये इस तरह से इसका पेस्ट बन गया है। अब मैं इसको निकाल लेती हूँ, निकाल के बाउल में रख लेती हूँ। अब मैं प्याज को ग्राइंड करूँगी। प्याज को ग्राइंड करने के लिए मैंने जार ले लिया है। जार में मैं बड़े बड़े पीसेस में प्याज को कट कर लेती हूँ। इसके बाद मैंने दूसरी तरफ़ कुकर में चने बॉयल होने के लिए रखे थे। इसमें सीटी लग गई है और मैं इसे गैस को फ्लेम, मैं इसके गैस के फ्लेम को मीडियम कर देती हूँ। मीडियम टू लो करना है गैस के फ्लेम को और इसे तो 20 मिनट तक कुक करना है। 20 मिनट के बाद ये बॉयल हो जाएगा। तो चलिए इसे बॉयल करते हैं। ये प्याज के साथ साथ ये मैंने लहसुन और हरी मिर्च रखी है, इसको भी मैं इसमें डाल देती हूँ। इसे भी ग्राइंड कर लूँगी साथ में। हरी मिर्च को तोड़कर इसमें डाल देती हूँ। अब इसका ढक्कन लगाकर मैं इसे जार जार को बंद कर लेती हूँ। उसके बाद फिर से मिक्सर ग्राइंडर में इसे ग्राइंड कर लेती हूँ। इस तरह से इसमें लगा के मैं इसे ग्राइंड कर लेती हूँ। प्याज, लहसुन और हरी मिर्च का भी पेस्ट बन गया है। मैं आपको खोल के दिखा देती हूँ। ये इस तरह से पेस्ट बन गया है। अब मैं इसे निकाल लेती हूँ। अब मैं टोमेटो को कट करके इसका पेस्ट बनाऊँगी। इसे पहले मैं एक बाउल में, एक बर्तन में निकाल लेती हूँ। अब मैंने ये टोमेटो लेके रखा है। टोमेटो को भी बड़े बड़े पीसेस में कट करके जार में भर लेना है और फिर इसे भी ग्राइंड कर लेना है। तो इसे मैं कट कर लेती हूँ। तो मैंने ये टोमेटो कट करके जार में भर लिया है। अब इसे भी मैं ग्राइंड कर लेती हूँ। तो ये मैंने मिक्सर ग्राइंडर लिया है, इस पर लगाकर मैं इसे ग्राइंड कर लेती हूँ। तो ये मैंने नारियल, टोमेटो और प्याज, हरी मिर्च और लहसुन को ग्राइंड करके रख लिया है। इन सब के अलावा काबुली चने की सब्ज़ी बनाने के लिए हमें कुछ मसालों की ज़रूरत पड़ेगी और उसके अलावा कुछ थोड़े नमक और तेल की ज़रूरत पड़ेगी। पंद्रह से बीस मिनट हो गए हैं तो अब चना जो है वो कुक हो गया है, अच्छे से गल हो गल गया है। तो अब मैं गैस के फ्लेम को ऑफ़ कर देती हूँ। मैंने ऑफ़ कर दिया। अब चलिए चलते हैं सब्ज़ी को फ्राई करने। तो मैंने गैस ऑन कर दिया है, इस पर कढ़ाई रख दी है गर्म होने के लिए। कढ़ाई गर्म हो गई है, इसमें मैं ऑयल डाल देती हूँ। ऑयल मैंने मस्टर्ड ऑयल लिया है, आप इसकी जगह रिफाइंड भी यूज़ कर सकते हैं, ये ऑप्शनल है, आप जो चाहें वो ऑयल यूज़ कर सकते हैं।
ऑयल गरम हो गया है, इसमें मैं कुछ खड़े मसाले डालूँगी। तो खड़े मसालों में ये मैंने जीरा लिया है, जीरा इसमें मैं डाल देती हूँ, गरम हो गया है। और अब मैं इसमें खड़े मसालों में और बड़ी इलायची और दालचीनी इसमें डाल देती हूँ, ये भी। इसके बाद मैं इसमें तेज़ पत्ता यानी कि बे लीव्स डालूँगी। तो तेज़ पत्ता मैंने दो से तीन लिया हुआ, ये मैं इसमें डाल देती हूँ, मैंने डाल दिया। अब मैं इसमें प्याज, हरी मिर्च और लहसुन का जो पेस्ट बनाया है वो मैं इसमें डाल देती हूँ, मैंने डाल दिया। अब इसे कुछ देर कुक करना है, फ्राई करना है, खुला ही इसे कुछ देर फ्राई करना है, कुक करना है। इस तरह से प्याज को थोड़ी देर भूनना है, जिसे थोड़ा सा हल्का ब्राउन कलर हो जाए। तो मैं प्याज को भून लेती हूँ थोड़ी देर। प्याज अच्छे से भून गया है। प्याज भूनने के बाद मैं इसमें अब पिसे हुए मसाले ऐड करूँगी। पिसे हुए मसालों में मैंने सबसे पहले हल्दी पाउडर लिया है। हल्दी पाउडर में वन स्पून हल्दी पाउडर डाल देती हूँ। इसके बाद मैं इसमें धनिया पाउडर डालूँगी। धनिया पाउडर मैं टू स्पून के करीब धनिया पाउडर डालूँगी, ये मैं इसमें डाल देती हूँ। इसके बाद मैंने गरम मसाला लिया है, आप चाहें तो छोले मसाले भी यूज़ कर सकते हैं। तो गरम मसाला मैं वन स्पून डाल देती हूँ, वन स्पून। इसके बाद मैं इसमें देगी मिर्च भी ऐड करूँगी। देगी मिर्च भी मैंने वन से one one and half spoon देगी मिर्च का यूज़ किया है, ये भी डाल दिया मैंने। इसके बाद अब इसे अच्छे से मिक्स करना है, तो इसे मैं मिक्स कर लेती हूँ। अब मैं मसालों को कुछ देर भूनूंगी और इसमें मैं थोड़ा सा पानी ऐड कर लेती हूँ, जिससे मसाले भूनते वक्त जले ना। तो मैंने पानी ऐड कर लिया है। अब मैं इसे अच्छे से भून लूँगी। थोड़ी देर भूनने के बाद मैं इसमें कोकोनट प्यूरी यूज़ करूँगी डालने के लिए। मसाले भून चुके हैं। अब मैंने जो कोकोनट प्यूरी बना के रखी थी, ये देखिए, इसको मैं इसमें डाल देती हूँ। तो इसमें डालने के बाद इसे भी थोड़ी देर भूनना है। तो मैंने डाल दिया, इसे अच्छे से मिक्स कर देती हूँ। मिक्स करने के बाद इसे भी मैं थोड़ा सा भून कर कुक अब थोड़ी देर बाद मैं इसमें टोमेटो प्यूरी भी ऐड कर देती हूँ। तो ये मैंने ऐड कर लिया, इसे भी डालकर थोड़ी देर कुक कर लेना है। इसके बाद फिर मैं काबुली चना इसमें डालूँगी। तो इसे थोड़ी देर कुक कर लेते हैं।
टमाटर भी मैंने थोड़ी देर कुक कर लिया है, यानी कि थोड़ी देर भून लिया है। अब इसमें मैं टू स्पून के करीब घी ऐड करूँगी। तो मैं इसमें घी डाल देती हूँ, घी मैंने डाल दिया। तो अब इसे फिर से मिक्स करना है, मिक्स कर लेती हूँ मैं। अब ये Kabuli Chana मैंने लिया है, Kabuli Chana बॉइल्ड हो गया है और मैंने इसका पानी अलग कर लिया है। ये देखिए इस तरह से ये कुक हो गया है बिल्कुल अच्छे से। तो अब मैं इसमें डाल देती हूँ इसको, डाल के फिर इसे भूनूँगी अच्छे से। तो डाल दिया मैंने, अब इसको सब कुछ अच्छे से इसमें मिक्स कर देती हूँ।
Fire went out.
तो इसमें मैंने नमक डाल दिया है। अब मैं इसमें पानी ऐड करूँगी। पानी मैंने जो बॉईल करके रखा था वही वाला पानी मैं यूज़ कर रही हूँ। तो ये मैं डाल देती हूँ इसमें। आप पानी अगर कम है तो आप एक्स्ट्रा पानी भी इसमें ऐड कर सकते हैं। ये मैंने पानी डाल दिया। इसके बाद मैं इस, इसको थोड़ी देर बॉईल करूँगी। तो चलिए इसको बॉईल करते हैं। एक बॉयल आने पे गैस के फ्लेम को मीडियम कर देना है और थोड़ी देर बॉयल होने देना है। फिर थोड़ी देर में ये कुक फाइव मिनट्स में कुक होगा ये। तो उसके बाद ये कुक हो जाएगा। ये बॉयल होने लगा है। अब मैं इसे पाँच मिनट मीडियम फ्लेम पे बॉयल कर लूँगी। उसके बाद ये कुक हो जाएगा। तो ये बॉयल हो रहा है। ये कुक हो चुका है। मैं गैस के फ्लेम को ऑफ कर देती हूँ। मैंने कर दिया। थोड़ा थोड़ा करके मैं सर्व कर देती हूँ। ये देखिए, ये मैं, ये देखने में बहुत ही टेस्टी लग रहा है। इसका कलर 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 जितना अच्छा है उतना ये खाने में भी टेस्टी है। तो थैंक यू फ्रेंड्स, अगर आपको ये रेसिपी पसंद आई तो मेरे वीडियो को लाइक कीजिए और शेयर कीजिए। और अगर आपको ये अच्छी लगी तो आप कमेंट करके मुझे बताइए कि ये कैसा बना है। इसे आप ट्राई कीजिए, फिर टेस्ट कीजिए और मुझे बताइए कैसा लगा आपको मेरी रेसिपी। तो ओके बाय, और मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिए। Thank you, bye bye.